Hello everyone, welcome to Breaktime Classes. इस वीडियो में हम एक मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक न्यायपालिका कवर करेंगे, जिसमें हम supreme court, high court के बारे में सभी चीज़ें जो भी पूछी जाती हैं एग्जाम में उसे देखेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। सर्वोच्च न्यायालय किस आर्टिकल में आता है? तो आर्टिकल 124 में आता है। बेसिकली वैसे तो कई आर्टिकल मिला के इसमें कई सारे प्रावधान किए गए हैं, लेकिन एक मेन आर्टिकल है आर्टिकल 124। अब न्यायाधीश बनने की योग्यता क्या-क्या होती है, तो ये चीज़ पूछी जाती है, निम्न में से कौन सी योग्यता न्यायाधीश बनने की नहीं है। तो कौन-कौन सी ये है ये देख लीजिए। भारत का नागरिक होना चाहिए, राष्ट्रपति की नज़र में एक पारंगत विधिवेत्ता होना चाहिए, मतलब उसको कानून की पूरी जानकारी होनी चाहिए। किसी उच्च न्यायालय में, मतलब किसी high court में 5 वर्ष तक न्यायाधीश वो रह चुका हो पहले, तभी वो supreme court का न्यायाधीश बन सकता है। आगे चलेंगे, किसी उच्च न्यायालय में एक या एक से अधिक न्यायालय, मतलब मान लीजिए एक ही न्यायालय में या फिर कई न्यायालय मिला के, कई high court मिला के वो 10 वर्ष तक अधिवक्ता रहा हो, मतलब वकील रह चुका हो, या तो 10 वर्ष तक वकील रह चुका हो high court में, या फिर 5 साल तक जज रह चुका हो high court में, तभी वो supreme court में न्यायाधीश बन सकता है। वर्तमान में supreme court में कितने जज हैं? तो 33 प्लस 1, मतलब 33 वैसे न्यायाधीश हैं, एक मुख्य न्यायाधीश है जो मेन है, चीफ, जो चीफ जस्टिस होता है हमारा इंडिया का, वो एक है, बाकी 33 टोटल मिला के 34। अब ये न्यायाधीशों की संख्या में लगातार वृद्धि कमी होती रहती है, कमी नहीं होती है, हमेशा वृद्धि ही होती है। और ये अधिकार किसे प्राप्त है? तो संसद को ये अधिकार प्राप्त है। इसके अलावा कोई भी ऑप्शन आए तो गलत होगा। संसद को अधिकार प्राप्त है कि वो न्यायाधीशों की संख्या में वृद्धि कर सके। अब supreme court के जो न्यायाधीश होते हैं उनकी नियुक्ति किसके द्वारा होती है? तो राष्ट्रपति के द्वारा उनकी नियुक्ति होती है। एक व्यवस्था के आधार पर होती है जिसे कहते हैं कॉलेजियम व्यवस्था, जिसमें कई सारे लोग होते हैं। मेन होता है मुख्य न्यायाधीश। जो सर्वोच्च न्यायालय यानी supreme court का मुख्य न्यायाधीश होता है उसी की सलाह पर राष्ट्रपति जो है बाकी न्यायाधीशों की नियुक्ति करता है। इसे कहते हैं कॉलेजियम सिस्टम। इसमें कई सारे लोग आते हैं, सरकार के भी लोग इसमें शामिल होते हैं। आगे चलेंगे, शपथ ग्रहण के, शपथ कौन दिलाता है? जो न्यायाधीश होते हैं supreme court के, उनको शपथ दिलाएगा राष्ट्रपति। नियुक्ति भी राष्ट्रपति करेगा, शपथ भी राष्ट्रपति ही दिलाएगा, या फिर राष्ट्रपति के द्वारा नियुक्त कोई ऐसा व्यक्ति जिसे राष्ट्रपति बोले कि इनके सामने आप शपथ लीजिए, उसके सामने न्यायाधीश शपथ लेगा। अब कितना वेतन होता है supreme court के जजेस का? तो 2,80,000 होता है supreme court के मुख्य न्यायाधीश का, जो चीफ जस्टिस होता है उसका वेतन होता है 2,80,000। और जो बाकी के होते हैं 33, उनका वेतन कितना होगा? 2,50,000। मुख्य न्यायाधीश का 2,80,000, बाकी का 2,50,000। आगे चलेंगे, अब एक क्वेश्चन जो कि यूपी पीसीएस या फिर RO ARO के लेवल का है, इसमें ये पूछा जा सकता है कि तदर्थ न्यायाधीश की नियुक्ति का प्रावधान supreme court में है या फिर high court में है। तो supreme court में ही है केवल तदर्थ न्यायाधीशों की नियुक्ति का प्रावधान। पहले भी क्वेश्चन एग्जाम में पूछा जा चुका है, यूपी पीसीएस के RO ARO में भी ये पूछा जा सकता है। और किस आर्टिकल में ये? आर्टिकल 127। तदर्थ न्यायाधीशों की नियुक्ति किस आर्टिकल में आती है? आर्टिकल 127।
आगे चलेंगे, सर्वोच्च न्यायालय का न्यायाधीश रिटायर होने के बाद किसी भी न्यायालय में वकालत नहीं कर सकता है। तो इस तरह का अगर स्टेटमेंट आ जाए कि ये स्टेटमेंट सही है कि गलत, तो ये सही है, कहीं भी वो जाके वकालत नहीं कर सकता है रिटायर होने के बाद। आगे चलेंगे, कितना कार्यकाल होता है supreme court के जजेस का, तो पैंसठ वर्ष होता है। अब यहीं पे एक चीज़ ये याद रखिए कि high court के जजेस का बासठ साल होता है, supreme court का पैंसठ साल होता है। और ये त्यागपत्र अपना किसको देगा, तो त्यागपत्र राष्ट्रपति को ही देगा, क्योंकि वही नियुक्ति करता है, तो त्यागपत्र भी राष्ट्रपति को ही देगा supreme court का जज। या फिर असमर्था हो जाए, मतलब वो काम ना कर पाए अपना कदाचार के आधार पर भी, उसे संसद के विशेष बहुमत के द्वारा महाभियोग से हटाया जा सकता है। जिस तरह से राष्ट्रपति को महाभियोग से हटाया जाता है, उसी तरह से जो supreme court के जजेस होते हैं उन पर भी महाभियोग लग सकता है हटाने के लिए। कहाँ पे लगेगा? संसद में, चाहे वो लोकसभा में आ जाए चाहे राज्यसभा में आ जाए। आगे चलेंगे, अब तक महाभियोग किसी के ऊपर पास नहीं हुआ है, किसी भी हमारे जज के ऊपर ये पास नहीं हुआ है। एक बार ये आया था 1991 में वी रामास्वामी के ऊपर, लेकिन पास नहीं हो पाया था। अलावा सौमित्र सेन जो कि पश्चिम बंगाल के high court के जज थे, इनके ऊपर भी आया था, ये महाभियोग लगा था, लेकिन बाद में इन्होंने पहले ही त्यागपत्र दे दिया, बिना इसकी पूरी कार्रवाई हुए ही इन्होंने त्यागपत्र दे दिया था सौमित्र सेन ने। तो चाहे उच्च, उच्च न्यायालय की बात हो, चाहे high court की, चाहे supreme court की, हटाना होगा अगर कदाचार के आधार पर या फिर किसी तरह के असमर्थता के आधार पर, तो महाभियोग के द्वारा ही हटाया जाएगा। राष्ट्रपति पर महाभियोग किस आर्टिकल में आता है, तो आता, आता है आर्टिकल 61 में। नेक्स्ट है यहाँ पर प्रथम न्यायाधीश कौन था? अगर supreme court की बात करें तो हीरा लाल जे कानिया थे पहले जो न्यायाधीश हैं हीरा लाल जे कानिया। सबसे अधिक समय तक कौन रहा है न्यायाधीश, तो why we Chandrachud. Chandrachud जो है सबसे ज़्यादा टाइम तक रहने वाले जज हैं। सबसे कम समय तक कौन रहा है जज, तो के एन सिंह। के एन सिंह सबसे कम समय तक, चंद्रचूड़ सबसे ज़्यादा समय तक, पहले न्यायाधीश हीरालाल जे कानिया। नेक्स्ट है सर्वोच्च न्यायालय के कुछ क्षेत्राधिकार होते हैं, कौन कौन से होते हैं, तो प्रारंभिक क्षेत्र का क्षेत्राधिकार होता है जिसके आधार पर supreme court जो है अगर राज्यों और राज्यों के बीच में कोई डिस्प्यूट है तो उसको सॉल्व करता है, राज्य और केंद्र के बीच में कोई विवाद है तो उसको सॉल्व करता है। इसके अलावा ये अपीलीय क्षेत्राधिकार रखता है, मतलब अंतिम अपील जो की जाती है कहीं से भी सारे कोर्ट से जाके अंतिम अपील जो की जाती है वो सर्वोच्च न्यायालय में की जा सकती है। और डायरेक्टली भी सर्वोच्च न्यायालय किसी किसी मामले में पहुंचा जा सकता है, लेकिन एक तरह का अपीलीय क्षेत्राधिकार भी इसका होता है। आगे चलेंगे, पुनर्विचार का अधिकार। ये अपने ही आदेश पर, जैसे कोई अभी इसने आदेश दिया supreme court ने, उसको चाहे तो ये बाद में चेंज कर सकता है, लेकिन जब तक ये चेंज नहीं होगा तब तक यही वाला माना जाएगा। जब चेंज कर दिया जाएगा तभी दूसरा रूल जो है लागू होगा। पुनर्विचार का अधिकार होता है, ये किस आर्टिकल के अंतर्गत होता है, तो ये आर्टिकल 137 काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। ये आर्टिकल 137 अपने आदेश पर पुनर्विचार करता है supreme court. मौलिक अधिकारों का रक्षक, ये सभी तरह का जो अगर पूछा जाए कि मौलिक अधिकारों का हमारे रक्षक कौन है या फिर संविधान का रक्षक कौन है, तो यही है supreme court. किस आर्टिकल के आधार पर मौलिक अधिकारों की रक्षा करता है, तो आर्टिकल 32। आर्टिकल 32 किसमें आता है, तो नीति निर्देशक तत्वों में आता है, जो संवैधानिक उपचार का अधिकार होता है। आगे चलेंगे, न्यायिक पुनरावलोकन। न्यायिक पुनरावलोकन का मतलब होता है कि संसद में अगर कोई ऐसा कानून पास हो गया जो सबके लिए हितकारक नहीं है तो उसमें न्यायिक पुनरावलोकन किया जा सकता है supreme court के द्वारा आर्टिकल एक इकतीस और एक सौ बत्तीस के तहत। अपने आदेश पर भी पुनर्विचार कर सकता है, न्यायिक पुनरावलोकन कर सकता है संसद के निर्णयों पर भी। आगे चलेंगे। अब है यहाँ पे अभिलेख न्यायालय। अभिलेख न्यायालय मतलब इसकी अभिलेख है, अगर कोई ऑर्डर आ गया supreme court का तो वो हर जगह मान्य होगा, हम उसे कहीं भी लगा सकते हैं एक प्रूफ के तौर पर कि ये supreme court ने बोला है, तो ये एक साक्ष्य की तरह इसके अभिलेख काम करते हैं। सीधे अधिवक्ता से उच्चतम न्यायालय की न्यायाधीश बनने वाली पहली महिला कौन थी? तो ये थी इंदु मल्होत्रा। इंदु मल्होत्रा, ये क्वेश्चन पूछा जा सकता है, अभी एक दो साल पहले ये बनी थी। भारतीय संविधान का रक्षक किसे कहा जाता है? तो supreme court को ही कहा जाता है भारतीय संविधान का रक्षक। राष्ट्रपति को परामर्श लेने का अधिकार है किससे? तो supreme court से राष्ट्रपति परामर्श ले सकता है मुख्य न्यायाधीश से, लेकिन वो मानने के लिए बाध्य नहीं है। राष्ट्रपति चाहे तो उसकी बात माने या फिर ना माने, परामर्श लेके छोड़ सकता है। आगे चलेंगे। अब उच्च न्यायालय किस आर्टिकल में आता है? तो वैसे काफ़ी लंबा इसका जो रेंज है दो सौ चौदह से शुरू हो जाता है, लेकिन जो एक मेन माना जाता है वो दो सौ छब्बीस माना जाता है। दो सौ छब्बीस में उच्च न्यायालय के बारे में प्रावधान है, यही ऑप्शन में अक्सर पूछ लिया जाता है। योग्यता जो है क्या क्या होती होनी चाहिए एक न्यायाधीश बनना है उच्च न्यायालय में, high court में, तो भारत का नागरिक होना चाहिए, दस वर्ष तक वकालत या फिर न्यायिक अधिकारी रह चुका हो, दस वर्ष तक किसी भी कोर्ट में वो वकालत कर चुका हो। आगे चलेंगे, नियुक्ति जो है किसके द्वारा की जाती है high court के जजेस की? तो राष्ट्रपति के द्वारा। supreme court के जजेस की भी नियुक्ति राष्ट्रपति के द्वारा, high court के जज की नियुक्ति भी राष्ट्रपति के द्वारा, राज्यपाल के द्वारा नहीं, याद रखिएगा। अब राष्ट्रपति किसकी सलाह पर करता है उच्च न्यायालय में, मतलब राज्यों के जो high court होते हैं उसमें नियुक्ति किसकी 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 सलाह पर करेगा? तो भारत के मुख्य न्यायाधीश की सलाह पर, संबंधित राज्य जहां का वो high court है उसके राज्यपाल की सलाह पर, जिस high court में नियुक्ति की जा रही है उस high court के मुख्य न्यायाधीश की सलाह पर, उस high court के मुख्य न्यायाधीश की सलाह पर, उस राज्य के राज्यपाल की न्याय जो राज्यपाल की सलाह पर, इसके अलावा जो भारत के मुख्य न्यायाधीश होंगे उनकी उनकी सलाह पर राष्ट्रपति द्वारा high court के जजेस की नियुक्ति की जाएगी। आगे चलेंगे, शपथ किसके सामने लेता है जो high court का जज होता है? राज्यपाल के द्वारा। राज्यपाल शपथ दिलाएगा। नियुक्ति कौन करेगा? राष्ट्रपति। शपथ कौन दिलाएगा high court के जजेस को? राज्यपाल। वेतन कितना होता है high court के जज का? तो मुख्य न्यायाधीश का होता है दो लाख पचास हज़ार, जितना कि supreme court के बाकी जजेस का होता है उतना मुख्य न्यायाधीश का होता है high court वाले का दो लाख पचास हज़ार। अब दो लाख पच्चीस हज़ार अन्य न्यायाधीशों का होता है। अलग अलग हाई कोर्ट्स में अलग अलग नंबर ऑफ जजेस होते हैं। आगे चलेंगे, high court में न्यायालय न्यायाधीशों का वेतन कहाँ से दिया जाता है, ये क्वेश्चन काफ़ी पूछा जाता है। तो राज्य की संचित निधि से, राज्य के जो high court होते हैं उनके न्यायाधीशों का वेतन दिया जाता है राज्य की संचित निधि से। लेकिन जब वो रिटायर हो जाएंगे उन्हें पेंशन कहाँ से मिलेगी? तो केंद्र की संचित निधि से। वेतन मिलेगा राज्य की संचित निधि से, पेंशन मिलेगी केंद्र की संचित निधि से। आगे चलेंगे, high court के जो जज होते हैं उनका कार्यकाल होता है बासठ साल, जैसे कि supreme court में पैंसठ साल होता था। त्यागपत्र अगर देना हो तो किसको देगा? तो राष्ट्रपति को ही त्यागपत्र देना पड़ेगा, राज्यपाल को नहीं देगा, राष्ट्रपति को त्यागपत्र देगा। बस एक ही भूमिका यहाँ पे राज्यपाल की है कि उसके सामने शपथ लेगा और उसकी सलाह पर राष्ट्रपति नियुक्ति करता है।
अब यहाँ पे इसके अलावा राष्ट्रपति को त्यागपत्र दे सकता है या फिर महाभियोग के द्वारा सिद्ध कदाचार से या फिर असमर्थता है तो उसे महाभियोग से हटाया जा सकता है। तो इतनी चीज़ें हैं जिस तरह से नियुक्ति होती है, सभी ये सब क्वेश्चन बार बार पूछे जाते हैं। वीडियो पसंद आया तो लाइक और सब्सक्राइब कर लीजिएगा। टेस्ट सीरीज ज्वाइन करने का लिंक डिस्क्रिप्शन में है, जहाँ से जाके आप डायरेक्टली ज्वाइन कर सकते हैं या फिर जो नंबर दिया है उस पर कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। टेस्ट के साथ ही सभी शॉर्ट नोट वगैरह आपको टेस्ट और क्विज के साथ ही प्रोवाइड कर दिए जाएंगे। Thank you so much watching Breaktime Classes.